Hello everyone, welcome to Stimulus Academy आज की हमारी वीडियो OMR challenge के उपर है OMR challenge करने का मतलब क्या है क्यों हमें NTA ने एक प्रावधान दिया है क्यों हमें NTA ने एक option दिया है कि OMR challenge हम कर सकते हैं तो what is the use of it तो हमें मतलब जानना इसका बहुत important रह जाएगा कि इसे करने का motive क्या है तो पहला एक सबसे बड़ा बोटे बात है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि computer जो OMR हमारी scan करता है तो वहां पे कुछ गड़बर हो जाती है कि हमने mark तो कुछ और option किया है पर कुछ technical issue की वज़े से जो OMR में answer जो perceived हुआ है computer के पास वो अलग option हो जाता है हमने option अलग mark किया है और option अलग पर perceived हो जाता है तो उस case में हमारे पास OMR check करने का OMR challenge करने का option रहता है दूसरा reason यह रहता है कि हलाकि एक चोटा सा reason है पर कभी-कभी important role play करता है कुछ बच्चे होता है जो parents को बोलते कि हमने तो यह option mark किया था पर हमारा answer गलत आ रहा है तो उस case में parents के पास एक option रहता है कि अगर बच्चा claim कर रहा है कि अगर बच्चा एकदम confidently बोल रहा है कि हाँ मैंने यह mark किया था और option गलत आ रहा है तो फिर वह पर एक option रहता है कि आप claim कर सकता है ठीक है फिर एक रहता है option कि OMR sheet दिखाने का एक motive यह भी रहता है कि जब result आता है final result तो आप अपने marks calculate कर सकते हैं आप आपकी OMR sheet के according जो marks नहां पर दिखाया है आप option मतलब आप अपने marks cross set कर सकता है ठीक है तो जो final result है उससे हलाकि वहां पर आपके बास challenge करने के लिए उस वक्त बाद में यह कोई option नहीं रहेगा पर अगर आपको लगता है कि हाँ कोई बड़ी गल्ती हुई है तो आप legal procedure के तुरू जा सकता है legal procedure like court वगर के तुरू पर ठीक है इतना कोई जाने की जुरत नहीं होती इतनी कोई बड़ी बात नहीं हो पाती है क्योंकि अभी जो artificial intelligence जिस तरह से यहां पर नीट के paper processing में या checking में use होता है वह बहुत अच्छे से automated procedure है और अच्छे से function करता है ठीक है एक reason यह भी रहता है OMR दिखाने का या challenge करने के option देने का कि in case OMR marked जो भी रहता है जो बच्चे mark करते हैं और display नहीं हुआ है मतलब display कहां नहीं हुआ है जो final OMR sheet upload हुए महां पर display नहीं हुआ है तो क्या रहता है कि इस time पर एक carbon copy जो की generate हुई थी साथ में OMR के साथ में carbon copy generate हुई थी इस बार नीट के दोरा एक carbon copy भी बच्चों से ली गई थी तो वो क्रॉस चेक होती है कि अगर बच्चा यह क्लेम कर रहा है कि मैंने तो यह मां किया था पर upload में नहीं दिखा रहा है तो वहां पर क्या होता है कि इस carbon copy से क्रॉस चेक होता है कि देखिए आपने carbon copy में अगर अंसर दिख रहा है और अंसर नहीं दिख रहा है दिख रहा है जो भी है तो उसके न्टे की website पे एक draft आया था कल शाम को ही 5th October 6 PM से पहली एक draft आ गया था कि कैसे PDF format में आपको करना है PDF format में आया था ठीक है तो प्रसीजर यह है कि website पर जाने के लिए बोला गया यह PDF में तो website का link हमने description box में भी दिया है वो भी देख सकते हैं अब वहाँ पर जाने की बात क्या करना है कि आपको application number आपका खुद का application number था और password से आपको login करना है वहाँ पर आपको एक screen पर लिके आपका खुद का account खुलेगा ठीक है वहाँ पर आपका account खुल गया अब left panel में देखिए left panel के अंदर क्या है left panel में आपको OMR challenge दिखेगा ठीक है जैसा कि आप screen पर देख रहे हैं आपको एक OMR challenge देखेगा आपको उसको select करना है फिर आपको दो options देख रहे हैं दो options पहला option क् और दूसरा option है OMR challenge तो OMR challenging link एक दीव गई है तो वहाँ पर आपको option है तो आप क्या करेंगे सबसे पहले कि आप अपना OMR check कर लेंगे कि यह आपका OMR और आप download करके रख लेंगे तो यह आपके पास आपका OMR खुद का download हो गया अब इसके पास आपका OMR खुद का download हो गया ठीक है तो capture response as per OMR sheet का मतलब यह है कि आपने OMR sheet में कुछ mark किया था और computer ने उसको किस तरह से capture किया, computer ने उस option को किस तरह से perceive किया है तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ठीक है उसके बाद 3rd जो column है वो है candidates claim अब candidates claim का मतलब क्या है कि आप क्या करेंगे अगर आपको लगता है कि जो आपका candidate response as per OMR sheet है वो गलत है गलत दिया गया है तो आप क्या करेंगे कि first column में जो checkbox है वहाँ पर आप टिक करेंगे वहाला question आप टिक करेंगे जो आपको claim करने के लिए टिक करेंगे वैसी आपको candidates claim के अंदर 3 options दिखेंगे 3 options दिखेंगे बाकी के 3 options दिख तो आपने यह mark किया था candidates claim आपका खुद का claim है आपने यह mark किया था पर आपको दिख नहीं रहा है आपको कौन सा दिख रहा है आपको second column वाला दिख रहा है तो हाला कि यह सा नहीं होता है generally देखने को मिलता है कि अलग-अलग options आया है आपने mark कुछ अलग किया हो और candidates response as per OM अलग आया हो generally same देखने को ही मिलता है पर worst की scenario है कभी देखने को मिले तो आप claim कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर यह claim करने का option है अब इसके बाद आप क्या करेंगे select कर लिए अपने option हो गया अब तीन options में अपने select कर लिया यह भी हो गया अब क्या करेंगे कि आप नीचे से submit कर देंगे जितने questions क्लेम करने इतने questions क्लेम कीजिए नीचे जाकर आप submit कर दीजिए submit करने के बाद आपको क्या है आप एक screen में लेगी जहां पर सिर्फ आपके challenges दिखेंगे कि आपने यह challenges select की है अब select करने के बाद क्या होगा कि आपको finally क्या करना है आपको क्लेम के है इस आपने आप ठीक है तो आप पेमेंट किसी के भी थ्रू कर सकते हैं डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड या नेट बैकिंग के थुरू ठीक है तीन ओप्शन यहां पर अविलेबल है उसके बाद आप क्या करेंगे आप अपनी OMR Challenge Receipt को डाउनलोड कर लेंगे तो यहां पर एक ऑप्शन है डाउनलोड एंड प्रिंट OMR Challenge Receipt यहां से आप अपनी Receipt को डाउनलोड कर लेंगे अब यह जो Receipt है यह आप सेव कर लेंगे बहुत IMPORTANT है क्योंकि पेमेंट आपको दिखानी पड़े कि आपने पेमेंट कर दिया है उसके बाद जब आपसे पेमेंट का यह मांगा जाएगा कि आपने प्रूफ क्या पेमेंट किया है तो आपको रिसीट दिखानी पड़ेग अब क्या होगा रीजन अब next क्या होगा कि अगर आपने जो क्लेम किया है वह करेक्ट हो जाता है मतलब आपने जो क्लेम किया है वह करेक्ट हो जाएगा इसका मतलब यह है कि आपका क्लेम सही है ठीक है तो आपको जो आपने फीस भरी है वह रिफंड हो जाएगी पर अगर तो आपको क्या होगा वह रिफंड नहीं होगा कि जितने पैसे बड़त हैं नहींगा। बलत क्लीम यह फाइनल रहेगा तो फिर हम उसकेस में नहीं होग जो भी है जो भी डिसीजन रहेगा वह फाइनल रहेगा नेक्स यह जो circular आया था यह circular आया था कल आया था कल शाम को 5 5th October को 6 p.m. के around circular आया था और इसमें करना क्या था कि दो ही दिन का टाइम दिया गया था 5th October 5 6 p.m. से लेकर 7th October 6 p.m. तक का टाइम हमारे पास दिया गया है कि हम यह चालेंज कर सकते हैं और जो पेमेंट है पेमेंट का लास्ट ऑप्शन दिया गया है 8 p.m. तक का तो आए प्रेफर कि आप 8 p.m. तक ना जाएं 8 p.m. तक ना खिर कर आपको क्लेम कर नहीं है तो 6 p.m. तक आप क्लेम करें क्योंकि अगर कोई भी टक्निकल इसू रहा तो फिर हम यहां से चूक जाएंगे मतलब हम यहां पर मिस कर जाएंगे तो आप बैटर रहेगा कि आप 6 p.m. तक ही यह कंप्लीट करके फिनिश कर दीजाए अगर आपको वीडियो पसंद नहीं दो प्लीज सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर जरूर करें और ऐसी अप्रेट पाने के लिए प्लीज सब्सक्राइब दो चानल थैंक्यू थैंक्स अलॉट